आपको अधिक मेहनत करना पड़ेगा। तो आज की जो क्लास है दोस्तों वो Genetics के ऊपर है, ठीक है। तो इसमें आप लोग कम से कम डेढ़ सौ प्लस प्रश्नों को पढ़ेंगे, हो सकता है दो सौ प्रश्न आज, आज इस वीडियो में करवा दें। तो शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कोशिका की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? तो किस वैज्ञानिक ने की थी कोशिका की खोज सर्वप्रथम, ये आपको बताना है। रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, ल्यूवेन होक ने या डार्विन ने। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि रॉबर्ट हुक के द्वारा कोशिका की खोज सबसे पहले की गई थी। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो, बहुत ही बेहतरीन अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से टेस्ट क्रॉस है, आपको बताना है टेस्ट क्रॉस कौन सा है। तो इसमें से जो टेस्ट क्रॉस हो जाएगा दोस्तों वो capital T small T cross हो जाएगा इसका स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इसको हम टेस्ट क्रॉस के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर चलते हैं तीन। तीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है दोस्तों। क्वेश्चन कह रहा है यदि कैपिटल आर कैपिटल आर यानी कि लाल का कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू सफ़ेद से क्रॉस किया जाए तो और प्राप्त होने वाली सभी आर डब्ल्यू संततियां गुलाबी रंग की हैं, यह संकेत करता है कि आर जीन है। तो कौन सा आर जीन है तो ये बताना, संकर है या सह प्रभाविता है, अपूर्ण प्रबल है या म्यूटे, म्यूटेंट है। तो कितना जोरदार क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सह प्रभाविता का, ठीक है। इसमें बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा सह प्रभाविता। क्वेश्चन नंबर चलते हैं चार। चार नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश संश्लेषण का सूत्र बताना है। तो प्रकाश संश्लेषण का सूत्र आपको बताना है क्या हो जाएगा। तो प्रकाश संश्लेषण का सूत्र होता है दोस्तों सिक्स सी ओ टू बारह H two O six C six H बारह O six plus six oxygen हो जाएगा, उसके बाद छः अणु जल के हो जाएंगे। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं पाँच पर। पाँच नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है क्लोरोफिल का मुख्य तत्व कौन सा है? मैग्नीज है, मैग्नीशियम है, लोहा है या तांबा। तो क्लोरोफिल का मुख्य तत्व बताना है कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम जो है ये क्लोरोफिल का मुख्य तत्व माना जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छह देखेंगे, केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? नासिक में है, नागपुर में है, पूना में है या बड़ोदरा में है? तो केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान पूछ रहा है दोस्तों, तो राइट आंसर हो जाएगा नागपुर, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात पर चलते हैं। सात नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है मेलोकोलिफी उस पर परागण को कहते हैं जो चिड़ियों के द्वारा होता है, चमगादड़ों द्वारा होता है, घोंघे या शंबुकों द्वारा होता है या हवा द्वारा होता है। तो आपको बताना है मेलेकोफिली उस परागण को कहते हैं। तो किस परागण को मेलेकोलिफी कहा जाता है, फिली कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घोंघे एवं शंभुकों द्वारा जो परागण होता है उसको हम मेलेकोफिली के नाम से जानते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सात का सी आंसर राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। आठ नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई 1950 में, 1960 में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ बासठ में। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 1960 में भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। याद रखेंगे बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे, मेंडल का प्रसिद्ध काम क्या था? ठीक है, आपको बताना है मेंडल का प्रसिद्ध काम क्या था। आपके बी ए ओ के एग्जाम में Genetics काफ़ी ज़्यादा कोर्स दिया हुआ है, तो मेंडल के बारे में भी उसमें साफ साफ जिक्र किया है कि उससे भी क्वेश्चन बनेंगे। तो बिहार में जो B A O block agriculture officer की है उसमें काफ़ी ज़्यादा Genetics पूछा गया। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। तो क्वेश्चन यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा पाइसम पर, यानी कि मटर पर पाइसम सटाइवम पर उसने काम किया था। ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दस। दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है जब संतति का क्रॉस उसके माँ या बाप से कराया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों। जब संतति का क्रॉस उसके माँ या बाप से कराया जाए तो उसको किस नाम से जानते हैं, क्या कहते हैं? एकल संकर कहते हैं या द्विसंकरण कहते हैं, प्रतीक संकरण कहते हैं या रेसिप्रोकल क्रॉस कहते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दस का जो वो हो जाएगा सी, प्रतीक संकरण के नाम से जानते हैं। जब किसी संतति को उसके माँ बाप से क्रॉस कराया जाता है तो उसको प्रतीक संकरण के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे, प्रयोगशाला में जीन के निर्माण का श्रेय है। तो प्रयोगशाला में जीन का निर्माण का श्रेय किसको जाता है? मेंडल को, हुकर को, खुराना को या डार्विन को? काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये श्रेय जाता है खुराना को। ठीक है, प्रयोगशाला में जीन का निर्माण का श्रेय सबसे ज़्यादा खुराना को जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नया है सब्सक्राइब जरूर करें। यह आपका परिवार है जो सरकारी नौकरी की तरफ ले जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं बारह पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों बारह आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है वह कौन सी फसल है जिसमें एक लिंगता, द्विलिंगाश्रयी और पूर्वता पाई जाती है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। उसमें एक लिंगता, द्विलिंगता और पूर्वता पाई जाती है। तो कौन सी फसल है ऐसी? मक्का है, बाजरा है, ज्वार है या मकोय है? तो बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि मक्का के अंदर एक लिंगता, द्विलिंगता, पूर्वता पाई जाती है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है जीन शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रयोग किया गया था? तो बताना है जीन शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रयोग किया गया था? वाटसन के द्वारा, डार्विन के द्वारा, मेंडल के द्वारा या जॉनसन के द्वारा? तो राइट आंसर हो जाएगा ये जॉनसन के द्वारा प्रयोग किया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चलते हैं चौदह।
चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। वह दशा जिसमें एक जीन एक से अधिक लक्षण को नियंत्रित करता है क्या कहलाता है? बहुविकल्पी, बहुजीनी, बहुप्रभावी या इनमें से कोई नहीं। तो चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा उसको हम बहुप्रभावी कहते हैं। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। वह दशा जिसमें एक जीन एक से अधिक लक्षण को नियंत्रित करता है उसको हम बहुप्रभावी कहते हैं। याद रखेंगे, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है। अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट में, अर्धसूत्री विभाजन सेकंड में, समसूत्री विभाजन में या कोशिका द्रव विभाजन में। तो बताना है गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है किसके अंदर? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट में गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाएगी। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सोलह। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्लोन द्वारा वर्ण प्रयोग किया जा सकता है गेहूं में, मूंगफली में, आलू में या सरसों में। तो क्लोन द्वारा वर्ण प्रयोग किया जा सकता है। तो सोलह का जो राइट आंसर हो जाएगा आलू के अंदर कर सकते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्षैतिज अवरोधिता है। आपको बताना क्षैतिज अवरोधिता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है, यानी कि रोगजनक की सभी प्रजातियों के विरुद्ध अवरोधिता, यही हो जाएगा हमारा क्षैतिज अवरोधिता, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। रोगजनक की सभी प्रजातियों के विरुद्ध अवरोधिता, उसी को कहते हैं क्षैतिज अवरोधिता। याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठारह, एकल संकरण है, इसमें से बताना है एकल संकरण कौन सा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दो अंतर प्रजातियों के बीच संकरण को क्या कहते हैं, एकल संकरण कहा जाता है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। दो अंतर प्रजातियों के बीच संकरण को एकल संकरण के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। ए ऑप्शन यहाँ पर बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में किस प्रकार की प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी होनी चाहिए। कितना बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों। प्रकाश संश्लेषण में किस प्रकार की प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी होनी चाहिए, नीला, हरा, पीला या लाल। तो राइट आंसर हो जाएगा लाल। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे, ग्लाइकोलाइसिस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु के परिवर्तन ने परिवर्तन से पायरुविक अम्ल के दो अणुओं बनने में कुल प्राप्ति कितनी होती है। तो कितने एटीपी प्राप्त होंगे ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आठ एटीपी अणु प्राप्त होंगे। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्कीस। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है श्वसन के दौरान क्रेब चक्र में एटीपी अणु का निर्माण होता है। तो कितने एटीपी अणु का निर्माण होगा क्रेब चक्र में, ये आपको बताना है। आठ, बाईस, पंद्रह या तीस। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इक्कीस का, वो हो जाएगा तीस एटीपी, ठीक है, याद रखेंगे डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये सब सिलेबस में आपके दिया हुआ है बी ए ओ में, जो कि आपको ये सब पढ़ने हैं, ठीक है। 30 एटीपी आपको याद रखना है। श्वसन के दौरान क्रेब चक्र में एटीपी अणु का निर्माण कितना होता है? 30 एटीपी अणु का निर्माण होता है, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 22 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है पानी का स्थानांतरण निम्न में से किस ऊतक तंत्र के माध्यम से होता है? हाइड्रोट्रोपिज्म या जियोट्रोपिज्म या फोटोट्रोपिज्म या केमोट्रोपिज्म। तो इसमें से बताइए कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा फोटोट्रोपिज्म। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 23, जीन्स पाए जाते हैं गुणसूत्र के ऊपर पाए जाते हैं या गुणसूत्र के पास पाए जाते हैं या गुणसूत्र के नीचे पाए जाते हैं या गुणसूत्र के बीच पाए जाते हैं। तो 23 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ए ऑप्शन, गुणसूत्र के ऊपर पाए जाते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौबीस, चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है नर तथा मादा दोनों ही प्रकार के फूल धारण करने वाले पौधे को क्या कहते हैं? एक लिंगी कहते हैं, उभयलिंगी कहते हैं या उभयलिंगाश्रयी कहते हैं या अनिषेक जनन कहते हैं। नर तथा मादा दोनों ही प्रकार के फूल धारण करने वाले पौधों को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं उभयलिंगाश्रयी कहते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है प्राकृतिक वरण द्वारा पादप विकास पादप समुदाय में होता है। प्राकृतिक वरण का सिद्धांत प्रतिपादित किया हुकर ने किया या डाल्टन ने किया था या गैम्बेल ने किया था या डार्विन ने किया था। काफ़ी बेहतरीन अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, तो आपको इसका आंसर बताना है क्या आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डार्विन के द्वारा, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक बार दोबारा क्वेश्चन देख लेंगे। प्राकृतिक वरण द्वारा पादप विकास पादप सम, समुदाय में होता है। प्राकृतिक वरण का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो याद रखेंगे डार्विन द्वारा प्रतिपादित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 26 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है स्व अनिश्चयता सहायक होती है, तो किसमें सहायक होते हैं ये आपको बताना है। तो यह सहायक होती है शुद्ध वंशानुक्रम प्रजाति विकास में, ठीक है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 27 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है पादप प्रजनन की सभी प्रतिक्रियाओं का प्रारंभिक बिंदु है, तो कौन सा प्रारंभिक बिंदु माना गया है? प्रवेशन, चयन, संकरण या स्व अनिषेचन निषेचन। 27 का राइट आंसर हो जाएगा प्रवेशन, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 28, 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है जंगली प्रजाति से स्थान संस्थापित प्रजाति के रोग रोधिता स्थानांतरित करने हेतु प्रजनन विधि कौन सी है?
जंगली प्रजाति से संस्थापित प्रजाति की रोग रोधिता स्थानांतरित करने हेतु प्रजनन की विधि कौन सी है? शुद्ध वंशाक्रम, वंशावली विधि, प्रतीक संकरण विधि या विपुल विधि। तो 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा प्रतीक संकरण विधि। याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनतीस। उनतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है जनकों के विशिष्ट समायोजन क्षमता होनी चाहिए। शुद्ध वंशानुक्रम विकास में, संश्लिष्ट प्रजाति विकास में, मिश्रित प्रजाति विकास में या संकर प्रजाति विकास में। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों संकर प्रजाति विकास में। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तीस। तीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है दो विविध जीन रूप पादपों के संकरण से उत्पन्न नई प्रजाति अथवा संकर को क्या कहते हैं? समूह वर्ण कहते हैं, पुनर्योजन कहते हैं, संकरण कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा उसको संकरण के नाम से जानेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इकतीस। इकतीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है गुणसूत्र में अनुवांशिक पदार्थ होता है, आरएनए होता है, डीएनए होता है, एटीपी होता है या एडीपी होता है। तो गुणसूत्र में अनुवांशिक पदार्थ क्या होता है ये आपको बताना है। तो वो होता है डीएनए होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बत्तीस। बत्तीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है जब किसी अंतर प्रजाति की मिश्रण शक्ति का परीक्षण किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन एक संकरण प्रयोग में लाया जाता है? तो कौन सा संकरण प्रयोग में लाया जाता है ये आपको बताना है। Test cross, back cross, top cross या वाइड क्रॉस। तो बत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि टॉप क्रॉस के नाम से इसको जानते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों देखेंगे तैंतीस। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है हेट्रोसिस शब्द का नामकरण सर्वप्रथम किसने किया? तो आपको बताना हेट्रोसिस जो शब्द है इसका नामकरण सबसे पहले किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था? काफी अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन दोस्तों। वाटसन के द्वारा, शल के द्वारा या बीबी पाल के द्वारा या डार्विन के द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सल के द्वारा किया गया था। ठीक है, हेट्रोसिस शब्द जो है सबसे पहले प्रयोग किया गया था सल नामक एक वैज्ञानिक थे उनके द्वारा। याद रखेंगे बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर। दोस्तों क्वेश्चनों की संख्या अधिक होने के नाते थोड़ा जल्दी जल्दी प्रयास कर रहे हैं, कम समय में हम लोग अधिक से अधिक प्रश्नों को हम हम लोग सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन कह रहा है कोशिका का विद्युत गृह किसे कहा जाता है? राइबोसोम को, लाइसोसोम को, माइटोकॉन्ड्रिया को या गाल्जी को। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पैंतीस। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन अनुलेखन द्वारा उत्पादित होता है। तो अनुलेखन द्वारा कौन उत्पादित होता है ये आपको बताना है। आरएनए होता है, डीएनए होता है, प्रोटीन्स होता है या हिस्टोन होता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि आरएनए होता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छत्तीस। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक, एक एकल स्वनिषेचन समयुग्मजों की संततियों को कहते हैं। एक एकल स्वनिषेचन समयुग्मजों की संततियों को किस नाम से जानते हैं? संश्लिष्ट कहते हैं, क्लोन कहते हैं, शुद्ध वंश का वंशानुक्रम कहते हैं या समयुग्मजी कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा शुद्ध वंशानुक्रम कहते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सैंतीस। सैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक एकाधिक सूत्र व्यक्ति की गुणसूत्र संख्या क्या होती है? एक एकाधिक सूत्र व्यक्ति की गुणसूत्र संख्या बताना है क्या हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टू एन प्लस एक। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अड़तीस। अड़तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन शब्द का निर्माण किया था। तो म्यूटेशन जो शब्द है किसके द्वारा प्रयोग में लाया गया था? सबसे पहले ये शब्द देने वाले वैज्ञानिक कौन थे ये आपको बताना है। तो यहाँ जो राइट आंसर हो जाएगा ह्यूगो ड्रोवीज के द्वारा ये दिया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। म्यूटेशन शब्द याद रखेंगे, उत्परिवर्तन शब्द का निर्माण सबसे पहले ह्यूगो ड्रेवीज के द्वारा किया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनतालीस। उनतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है शुद्ध वंशक्रम सिद्धांत प्रतिपादित किया था। तो शुद्ध वंशक्रम का सिद्धांत प्रतिपादन किया गया था किसके द्वारा, ये आपको बताना है। तो ये भी डब्ल्यू एल जॉनसन के द्वारा किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। याद रखेंगे शुद्ध वंश का वंशानुक्रम सिद्धांत प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था, तो ये डब्ल्यू एल जॉनसन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चालीस। चालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है ऑस्मोसिस की खोज की थी। तो बताना है ऑस्मोसिस की खोज किसके द्वारा की गई थी, फेकर के द्वारा, सेस के द्वारा या नोलेट के द्वारा या स्ट्रासबर्ग के द्वारा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा नोलेट के द्वारा ऑस्मोसिस शब्द की खोज की गई थी, या ऑस्मोसिस की खोज किसके द्वारा की गई थी, तो ये नोलेट के द्वारा खोज की गई थी। काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है, छपने वाला प्रश्न है। ठीक है, ऑस्मोसिस शब्द आपको याद रखना है, ये खोज किसके द्वारा की गई थी, नोलेट के द्वारा खोज की गई थी। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे, मेंडल द्वारा मटर पौधों का चयन किया गया। यह एक सस्ता पौधा था, यह एक विपरीत गुणों वाला पौधा था, यह आसानी से उपलब्ध होगा, यह आर्थिक महत्व का पौधा था। तो बताना है मेंडल द्वारा मटर के पौधों का ही चयन क्यों किया गया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा एक विपरीत गुणों वाला पौधे के होने के कारण इसका उन्होंने चयन किया था। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बयालीस। बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है जड़ दाब मापा जाता है। तो जड़ दाब किसके द्वारा मापा जाता है? पोटोमीटर द्वारा या मैग्नोमीटर द्वारा या ऑस्मोमीटर द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो बयालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि मैनोमीटर के द्वारा जड़ दाब का मापन किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 43 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है संकरण का परिणाम होता है। तो संकरण का बताना है परिणाम क्या होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। जीन का पुनः स्थापन होता है, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जीन का पुनः स्थापन होता है, इसी कहते हैं संकरण का परिणाम। ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौवालीस, जीवन का भौतिक आधार है। तो जीवन का भौतिक आधार क्या है? केंद्रक, कोशिका, जीव द्रव्य या केंद्रिका। चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि जीव द्रव्य जो होता है ये जीवन का भौतिक आधार होता है। याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पैंतालीस। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है क्लोरोफिल अवशोषित करता है लाल प्रकाश, नीला प्रकाश या ए और बी दोनों या हरा प्रकाश। तो क्लोरोफिल अवशोषित करता है किसको? तो ये अवशोषित करता है यानी कि ए और बी दोनों सही हो जाएंगे, नीला और लाल प्रकाश दोनों को याद रखेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियालीस, सूक्ष्मतम आरएनए है, आपको बताना है सबसे छोटा यानी स्मॉलेस्ट आरएनए कौन सा है? एम आरएनए, आर आरएनए या टी आरएनए या जेनेटिक आरएनए। तो छियालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ये टी आरएनए जो है ये सबसे सूक्ष्म यानी कि स्मॉलेस्ट आरएनए होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चलते हैं सैंतालीस पर। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है प्रतीक संकरण होता है, यानी कि बैक क्रॉस जो होता है वो किससे किससे होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो एफ वन क्रॉस किसी भी जनक से, इसको कहते हैं प्रतीक संकरण यानी कि बैक क्रॉस। याद रखेंगे एफ वन क्रॉस किसी भी जनक से अगर हम क्रॉस करा देंगे तो इसको कहते हैं बैक क्रॉस। याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस पर। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस आपके स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन कह रहा सी थ्री पौधों में प्रकाश संश्लेषण का प्रथम उत्पाद होता है। तो प्रथम उत्पाद क्या होता है? तो प्रथम उत्पाद होता है फास्फोग्लिसरिक अम्ल। ठीक है, याद रखेंगे बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फास्फोग्लिसरिक अम्ल। ये होता है सी थ्री पौधे प्रकाश संश्लेषण का प्रथम उत्पाद। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनचास। उनचास नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। काफी अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है जीन का पृथक्करण होता है पीढ़ी में या एफ टू पीढ़ी में, एफ वन पीढ़ी के युग्मक बनने में या एफ थ्री पीढ़ी में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि एफ वन पीढ़ी के युग्मक बनने में। ये हो जाएगा सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर, याद रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचास। पचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है, कोशिका में एटीपी के रूप में ऊर्जा बनती है। तो कोशिका में जो एटीपी के रूप में ऊर्जा बनती है उसको क्या कहते हैं, राइबोसोम में या माइटोकॉन्ड्रिया में, केंद्रक में या गोल्जी काय में। तो कोशिका में एटीपी के रूप में जो ऊर्जा बनती है वो कहाँ बनती है, वो माइटोकॉन्ड्रिया में बनती है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्यावन। इक्यावन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। गुणसूत्र में कौन सा आनुवांशिक पदार्थ है? तो बताना है गुणसूत्र में कौन सा आनुवांशिक पदार्थ है। काफी अच्छा क्वेश्चन है। आरएनए होता है, एटीपी होता है, डीएनए होता है या एडीपी होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा डीएनए, याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बावन, बावन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है पौधों द्वारा जल अवशोषण की दर कम हो जाती है, बोरान का, पोटेशियम का, लोहे का या मैंगनीज का। तो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, पोटेशियम का। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तिरपन, मल्टी लाइनों का विकास जिन बीजों को बराबर मात्रा में मिलाकर किया जाता है वे हैं आनुवांशिकता असमान लाइन या समजीवी लाइन या अंतःप्रजात लाइन या संश्लिष्ट लाइन। तो तिरपन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आनुवांशिकता असमान लाइन। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौवन। चौवन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी विकास में सहायक है संश्लिष्ट प्रजातियों के, संकर प्रजाति के, शुद्ध वंशानुक्रम प्रजाति के या संकुल प्रजाति के। तो चौवन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी ऑप्शन, शुद्ध वंशानुक्रम प्रजाति के। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचपन, लिंग सहलगनता की खोज सर्वप्रथम की थी। तो बताना है लिंग सहलगनता की खोज सर्वप्रथम की थी किसके द्वारा ये खोज हुई थी? टी एच मॉर्गन ने या लैंडस्टीनर ने, वाटसन ने या मेंडल ने। पचपन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों टी एच मॉर्गन के द्वारा खोज की गई थी। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छप्पन। छप्पन नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है न्यूक्लिक अम्ल सबसे पहले पृथक किया गया था आल्टमान के द्वारा, वाटसन एवं क्रिक ने, मा, माइसर ने या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो न्यूक्लिक अम्ल सबसे पहले पृथक किया था, किसके द्वारा पृथक किया गया था ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा माइसर 1871 ने। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तावन। सत्तावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है मनुष्यों में असामान्य मादाएं होती हैं। मनुष्यों में सामान्य मादाएं होती हैं चौवालीस प्लस एक्स एक्स, चौवालीस प्लस एक्स वाई या ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो मनुष्यों में सामान्य मादाएं जो होती हैं दोस्तों वो होती हैं चौवालीस plus X X. A option यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार एग्जामों में आया हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठावन।
सादमनी जीन क्रिया में अनुपात मिलता है, तो बताना है इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, नौ अनुपात सात, नौ अनुपात तीन अनुपात चार, पंद्रह अनुपात एक या बारह अनुपात तीन अनुपात एक। तो अट्ठावन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बारह अनुपात तीन अनुपात एक, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं उनसठ। उनसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है जल के आधे मोल का भार होता है। जल के आधे मोल का भार कितना होता है ये आपको बताना है, जीरो पॉइंट पाँच भाग, एक भाग, जीरो पॉइंट नौ भाग या अट्ठारह भाग। तो उनसठ का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जीरो पॉइंट नौ भाग, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर साठ पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों साठ आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है कौन सा कोशिका अंग आत्महत्या की थैली का कार्य करता है। तो कौन सा कोशिका अंग जो है आत्महत्या थैली का कार्य करता है, तो सब लोग जानते हैं लाइसोसोम जो है ये आत्महत्या की थैली का कार्य करता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इकसठ, निम्नलिखित में से कौन सी फसल प्रोटोगाइनी प्रकृति की है। तो प्रोटोगाइनी प्रकृति की कौन सी फसल है, ज्वार, बाजरा, मक्का या चुकंदर। तो इकसठ का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा बाजरा, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बासठ, बासठ नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है वंशावली चयन, जिसको हम पेडेग्री सिलेक्शन कहते हैं, विधि उपयोग में लाई जाती है। तो कौन से उपयोग में लाई जाती है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा स्वतः परागित फसलों के लिए इसका प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, जो स्वतः परागित हो जाती फसलें उनमें हम पेडेग्री सिलेक्शन का प्रयोग में लाते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तिरसठ, तिरसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है किस फसल में जीनियां पाई जाती हैं। ठीक है, बताना है, नारियल में, आम में, लीची में या मक्का, बाजरा, चावल में। तो जीनिया पूछ रहा है किसमें पाया जाता है, तो मक्का, बाजरा और चावल तीनों में जीनिया पाया जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौंसठ, चौंसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है किस फसल में मेटाजीनिया पाया जाता है, नारियल में, खजूर में, आम में या लीची में। तो काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। तो मेटाजीनिया आप लोग जानते हैं खजूर के अंदर पाया जाता है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं पैंसठ, पैंसठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है गुणसूत्र बने होते हैं न्यूक्लिक अम्ल के या न्यूक्लियोप्रोटीन के, वसा अम्लों के या वसा के। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा न्यूक्लियोप्रोटीन्स के, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। गुणसूत्र किसके बने होते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन्स के बने होते हैं, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे, एक्सान और एंट्रॉक्स शब्द का संबंध है। एक्सान और एंट्रॉक्स, इंट्रॉन, ये शब्द का संबंध किससे है ये आपको बताना है। तो इसका संबंध हो जाएगा स्लिप्ड जीनों से, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, स्लिप्ड जीनों से इसका संबंध है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सड़सठ, टू एन माइनस एक माइनस एक की दशा है।
या कह सकते हैं टू एन एक एक की दशा किसमें देखने को मिलती है? तो ये देखने को मिलती है द्विगुणसूत्र कायकीय में, डबल मोनोसोमिक्स में, ठीक है। बी ऑप्शन, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, डबल मोनोसोमिक, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अड़सठ, अड़सठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है अनुवांशिकता के जनक हैं, तो अनुवांशिकता का जनक बताना है कौन हो जाएंगे, जी जे मेंडल, वाटसन, मॉर्गन या लेमार्क। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जी जे मेंडल, ये अनुवांशिकता के जनक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनहत्तर, क्वेश्चन कह रहा है टू एन प्लस टू दशा होती है मोनोसोमिक में या नलिसोमिक में या ट्रांसोमिक में या टेट्रासोमिक में। तो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन टेट्रासोमिक में, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तर, सत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है डीएनए एक Genetics पदार्थ है, दिया था, किसके द्वारा दिया गया था ये आपको बताना है। तो ये लेमार्क के द्वारा दिया गया था, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। डीएनए एक Genetics पदार्थ है, ये किसने कहा था? ये लेमार्क ने कहा था, ये राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लिंग गुणसूत्र कहलाती हैं, तो लिंग गुणसूत्र जो होती हैं ये क्या कहलाती हैं? ऑटोसोम्स कहलाती हैं, एलोसोम्स कहलाती हैं, राइबोसोम्स कहलाती हैं या लाइसोसोम कहलाती हैं। काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, परीक्षा में छपने वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एलोसोम्स कहलाते हैं, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लिंग गुणसूत्र क्या कहलाते हैं? एलोसोम्स कहलाते हैं, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बहत्तर, मियोसिस पाया जाता है किसमें पाया जाता है? नई कोशिकाओं में, वानस्पतिक कोशिकाओं में, जनन कोशिकाओं में या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर का, वो हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जनन कोशिकाओं में पाया जाता है मियोसिस, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिहत्तर पर। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी प्रकार की वीडियो हम रोजाना शाम को आठ बजे आप लोगों के बीच में लेकर उपस्थित रहते हैं, जो कि आपके बी ए ओ के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट और पावरफुल वीडियो साबित होगी। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कर रहा है माइटोसिस की खोज की थी, तो आपको बताना है माइटोसिस की खोज किसके द्वारा की गई थी? फार्मल और मूल ने, फ्लेमिंग के द्वारा, रॉबर्ट हुक ने या रॉबर्ट ब्राउन ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लेमिंग के द्वारा की गई थी, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौहत्तर, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है जीन बना होता है केवल आरएनए का, केवल डीएनए का, आरएनए और डीएनए दोनों का या प्रोटीन का। तो राइट आंसर हो जाएगा केवल ये डीएनए के बने होते हैं, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चलते हैं पचहत्तर पर। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है प्रबलता शब्द दिया था, तो प्रबलता जो शब्द किसके द्वारा दिया गया था ये आपको बताना है। डी ब्रिज उन्नीस सौ में दिया था या बैटसन उन्नीस सौ नौ में या मॉर्गन उन्नीस सौ दस में या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा बैटसन उन्नीस सौ नौ के द्वारा दिया गया था, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखेंगे। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है मनुष्यों में गंजापन होता है। तो मनुष्य में जो गंजापन होता है दोस्तों वो होता है लिंग सीमित लक्षण है, ठीक है। क्या है? लिंग सीमित लक्षण है। मनुष्य में गंजापन जो होता है लिंग सीमित लक्षण होता है, ना कि प्रभाविता लक्षण होता है, संलग्न ये सब नहीं होते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। ये एक प्रकार का लिंग सीमित लक्षण होता है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सतहत्तर। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। क्वेश्चन कह रहा है संकरण के बाद संतति के आकार और ओज में हुई वृद्धि को कहते हैं। संकरण के बाद संतति और आकार के ओज में हुई वृद्धि को किस नाम से जानते हैं, ये आपको बताना है। तो उसको हेट्रोसिस के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अठहत्तर, ग्रेगर जॉन मेंडल ने आनुवांशिकी के सिद्धांत किस वर्ष में प्रकाशित किए? काफी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने आनुवांशिकी के सिद्धांत को किस वर्ष में प्रकाशित किए? अठारह सौ छियालीस, अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ छियासठ, उन्नीस सौ छब्बीस। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा अठारह सौ छियासठ में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 79, 79 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। 80 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कोल्चिसिन का प्रयोग किया जाता है। तो आपको बताना है कोल्चिसिन का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है। काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों। तो कोल्चिसिन का जो, एक मिनट दोस्तों, क्वेश्चन देखेंगे 79, टिट्रिकेल का विकास गेहूं के किसके संकरण करके किया गया? ठीक है, तो जानते हैं गेहूं और टिट्रिकोल जो निकाला गया था, संकरण किया गया था गेहूं क्रॉस राई के बीच में, ठीक है, गेहूं क्रॉस राई के बीच में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। गेहूं और क्रॉस राई दोनों के बीच में क्रॉस करके टिट्रिकेल निकाला गया था, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 80 देखेंगे, कोल्चिसिन का प्रयोग किया जाता है उत्परिवर्तन में, बहुगुणता में, या संकर ओज में, या प्रवर्धन में। तो इस 80 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बहुगुणता में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखेंगे कोल्चिसिन का प्रयोग किया जाता है बहुगुणता में, याद रखेंगे बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्यासी, इक्यासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है अर्धसूत्रण के समय प्रोफेज वन की किस अवस्था में जीन विनिमय पाया जाता है? पैकीटीन में या लेप्टोटीन में या जाइगोटीन में या डिप्लोटीन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन पैकीटीन में, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा एक बार क्वेश्चन देख लेंगे, अर्धसूत्रण के समय प्रोफेज वन की किस अवस्था में जीन विनिमय पाया जाता है? तो पैकीटीन की अवस्था में पाया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयासी देखेंगे, बयासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है डार्क रिएक्शन होती है, ग्रेना में होती है या क्रिस्टी में होती है या स्ट्रोमा में होती है या डीएनए में होती है। तो डार्क रिएक्शन जो होती है वो किसके अंदर देखने को मिलती है? तो ये होती है स्ट्रोमा में। याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तिरासी, तिरासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है एकल संकरण में परीक्षण संरक्षण होगा, ठीक है, आपको बताना है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में बैक क्रॉस होगा, तो इसका अनुपात बताना है कितना अनुपात होगा, तो इसका अनुपात हो जाएगा दोस्तों एक अनुपात एक। याद रखेंगे बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौरासी, चौरासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है जब किसी इनब्रेड लाइन यानी इनब्रीड लाइन का मिश्रण शक्ति का परीक्षण किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा एक, एक संकरण का प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है। तो चौरासी का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, यहाँ दो ऑप्शन देखेंगे, टेस्ट क्रॉस और प्रतीक सं-, प्रतीक संकरण। तो यहाँ पर दोबारा क्वेश्चन एक बार देख लेंगे, जब किसी इनब्रीड लाइन की मिश्रण शक्ति का परीक्षण किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन एक संकरण प्रयोग में लाया जाता है, कौन सा क्रॉस प्रयोग में लाया जाता है, ये आपको बताना है। टेस्ट क्रॉस या बैक क्रॉस, दो ऑप्शन और हैं, चलिए उसको भी देख लेते हैं। दोनों ऑप्शन दोस्तों स्क्रीन पर आ चुका है, टॉप क्रॉस या वाइड क्रॉस। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि चरम संकरण जिसको टॉप क्रॉस के नाम से जानते हैं, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन अनुलेखन द्वारा उत्पादित होता है? तो अनुलेखन द्वारा कौन सा उत्पादित होता है, आरएनए, डीएनए, प्रोटीन या हिस्टोन। तो पचासी का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आरएनए उत्पादित होता है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासी देखेंगे, आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा है इनवर्स उपज नाइट्रोजन नियम किसके द्वारा प्रस्तावित किया था? तो इस नियम को किसने प्रस्तावित किया था ये आपको बताना है। तो इस नियम को जो प्रकाशित किया गया था वो मिच-, मिचरलिक द्वारा किया गया था, ये 1909 में, ठीक है, याद रखेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सत्तासी देखेंगे, सत्तासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है आनुवंशिकी अध्ययन है, तो आनुवंशिकी अध्ययन है जीनों का, जीन अनुबंध क्रिया का, या वंशानुगति विविधता का, या डीएनए का। तो सतासी का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि वंशानुगति और विविधता का अध्ययन को ही आनुवंशिकी अध्ययन कहा जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठासी, अट्ठासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है संकर ओज का व्यापारिक उपयोग किसमें किया जाता है? तो संकर ओज का व्यापारिक उपयोग किसमें किया जाता है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा परंपरागत फसलों में किया जाता है, ठीक है, परंपरागत फसलों में किया जाता है। याद रखेंगे संकर ओज का व्यापारिक उपयोग किसमें किया जाता है, परंपरागत फसलों में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 89, 89 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन संश्लेषण का स्थल है? तो कौन सा ऐसा है प्रोटीन संश्लेषण का स्थल माना गया है? राइबोसोम्स, एक आरएनए, एम आरएनए, आरआरएनए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा राइबोसोम्स, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 90 देखेंगे, जीनोटाइप और फिनोटाइप शब्द जो है निम्नलिखित में से किसने दिया, किसके द्वारा दिया गया? जॉनसन के द्वारा, रॉबिन्स के द्वारा, कोरेंस के द्वारा या रसेल के द्वारा।
तो राइट आंसर हो जाएगा ये जॉनसन के द्वारा शब्द दिया गया जीनोटाइप और फिनोटाइप। याद रखेंगे ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे नब्बे, नब्बे इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है बहुवंशाक्रमी किसमें मिश्रण होती हैं? बहुवंशक्रमी किसमें मिश्रण होती हैं, किसमें मिश्रण होती हैं ये आपको बताना है। तो ये रोग रोधिता के विभिन्न जीन वाले अनेक समान शुद्ध वंशानुक्रम में मिश्रण होती हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। रोग रोधिता के विभिन्न जीन वाले अनेक समान शुद्ध वंशानुक्रम में मिश्रण होती है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बानवे, बानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ठीक है, कथन है तो इसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है इस और इसका आंसर देना है। क्वेश्चन कर रहा है निम्न कथनों पर विचार करना है। ठीक है, कथनों पर आपको विचार करना है। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है केंद्रीय आवरण और न्यूक्लियो, न्यूक्लियोलस के निकट हेट्रोक्रोमेटिन इकट्ठा हो जाता है, ये तो गलत है। इसके बाद यहाँ देखेंगे दो नंबर, यूक्रोमेटिन अंतरावस्था में दिखाई पड़ता है और पूरे न्यूक्लियोप्लाज्म में विपरीत है, तो ये ठीक है, यहाँ पर दो नंबर ठीक है। उसके बाद यहाँ देखेंगे यूक्रोमेटिन न्यूक्लियोस और केंद्रीय आवरण के निकट इकट्ठा हो जाता है, ये भी ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन दो और तीन, ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दो और तीन सही है, बाकी सब गलत है। यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरानवे। तिरानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। स्ट्रोमा और ग्रेना भाग है, तो आपको बताना स्ट्रोमा और ग्रेना किसका भाग है? न्यूक्लियस का है, माइटोकॉन्ड्रिया का है, हरित लवक का है या लाइसोसोम का है। तो तिरानवे का जो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि हरित लवक का स्ट्रोमा और ग्रेना एक प्रकार का भाग माना जाता है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौरानवे पे। क्वेश्चन नंबर दोस्तों चौरानवे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है लाइसोसोम शब्द सर्वप्रथम दिया, तो लाइसोसोम जो है शब्द किसके द्वारा सबसे पहले दिया गया था? कैमिलो द्वारा, डवे द्वारा, बेंडा द्वारा या पोर्टल द्वारा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम जो शब्द सबसे पहले दिया था ये डवे द्वारा दिया गया था 1955 में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पंचानवे, मेंडल का स्वर्गवास हुआ। कब मेंडल का स्वर्गवास हुआ ये आपको बताना है। उन्नीस अठारह सौ चौरासी, अठारह सौ छाछठ, अठारह सौ छाछठ या अठारह सौ चौंसठ। तो इनका स्वर्गवास हुआ था अठारह सौ चौरासी में, याद रखेंगे ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियानवे, छियानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कर रहा है विनिमय पाया जाता है, तो विनिमय किसमें पाया जाता है ये आपको बताना है। तो विनिमय जो पाया जाता है दोस्तों वो पाया जाता है पैकिटीन के अंदर, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तानवे, सत्तानवे नंबर क्वेश्चन करा बहुजीनी यानी कि पॉलीजीन्स शब्द सबसे पहले प्रयोग किया, तो किसके द्वारा बहुजीनी शब्द को प्रयोग किया गया था सबसे पहले, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर सबसे पहले के माथुर के द्वारा ये शब्द प्रयोग किया गया था। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठानवे, जीव द्रव्य वंशानुगति सबसे पहले बताई गई, तो बताना है साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस सबसे पहले किसके द्वारा बताया गया था, कोरेंस के द्वारा, कोस्परी के द्वारा, टुटवेंट के द्वारा या रेनर्स के द्वारा। अट्ठानवे का जो राइट आंसर हो जाएगा कोरेंस के द्वारा बताया गया था। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे निन्यानवे, नर बंधता मेल स्टरिलिटी लाइन निर्देशित करती है, तो मेल स्टरिलिटी लाइन जो है क्या निर्देशित करती है, A line, B line, R line या ये सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए लाइन निर्देशित करती है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सौ, उत्परिवर्तन सबसे पहले खोजा गया था, तो किसके द्वारा उत्परिवर्तन सबसे पहले खोजा गया था ये आपको बताना है। तो ये डी वीज के द्वारा खोजा गया था। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उत्परिवर्तन सबसे पहले खोजा गया था डी वीज के द्वारा, याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दोस्तों, माइटोकॉन्ड्रिया शब्द सबसे पहले प्रयोग किया था, तो किसके द्वारा ये माइटोकॉन्ड्रिया शब्द सबसे पहले प्रयोग किया गया था, पोर्टल के द्वारा, बेंडा के द्वारा या लेटबर्ट के द्वारा या ब्राउन के द्वारा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ये बेंडा ने सबसे पहले प्रयोग किया था अठारह सौ सत्तानवे में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ दो, नल्लीसोमिक दशा है, तो नल्लीसोमिक दशा इसमें से कौन सी है, तो टू एन दो हो जाएगा, ये नल्लीसोमिक हो जाएगा, ठीक है, माइनस दो है, नल्लीसोमिक में टू एन माइनस दो हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ तीन, एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है स्वतः अनिश्चयता शब्द दिया, तो किसके द्वारा ये शब्द दिया गया, स्व अनिश्चयता, स्टाउट के द्वारा, स्थल के द्वारा, कोर्ट के द्वारा या इष्ट के द्वारा। तो ये दिया गया था स्ट्राउट के द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ चार, एक सौ चार नंबर क्वेश्चन कह रहा है ट्राइसोमिक दशा है, तो इसमें से बताना है ट्राइसोमिक दशा कौन सी है, टू एन प्लस एक, टू एन प्लस दो, टू एन प्लस एक प्लस एक, टू एन माइनस दो। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ट्राइसोमिक पूछा है, तो दशा होती है टू एन प्लस एक, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन करा है जिनमें एक मूल जीनोम के बिल्कुल ठीक गुणित गुणसूत्र होते हैं, उसको क्या कहते हैं? सागुणित कहते हैं या असगुणित कहते हैं या ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो 105 का जो राइट आंसर हो जाएगा सागुणित कहते हैं, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 106, 106 नंबर क्वेश्चन कह रहा है पाचक एंजाइम पाए जाते हैं। तो पाचक एंजाइम कहाँ पर पाए जाते हैं? तो लाइसोसोम के अंदर पाए जाते हैं पाचक एंजाइम। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखेंगे पाचक एंजाइम कहाँ पाए जाते हैं? लाइसोसोम के अंदर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 107, प्रबलता शब्द प्रयोग किया था। तो प्रबलता जो शब्द है प्रयोग किसके द्वारा किया गया था ये आपको बताना है। दो ऑप्शन पहले यहाँ देख लीजिए, टेलबर्ट के द्वारा, पोर्टल के द्वारा। चलिए दो ऑप्शन और देख लेते हैं। तो प्रबलता जो शब्द है दोस्तों वो बैटसन के द्वारा 1909 में प्रयोग किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 108 देखेंगे, ब्रेस्का जंसिया एक उभय द्विगुणित है। तो ये बताना किसका किसका क्रॉस है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हो जाएगा ब्रेस्का कंपेस्ट्रिस और ब्रेस्का नाइग्रा, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, Brassica campestris cross Brassica nigra. Question number देखेंगे 109, 109 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका दोस्तों। क्वेश्चन कह रहा है मेंडल के परिणाम सबसे पहले प्रकाशित हुए रूस में, फ्रांस में, जर्मन में या ब्रिटेन में। तो मेंडल के जो परिणाम सबसे पहले जर्मन में ये प्रकाशित हुए थे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 110 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, काई काइजमा, काइजमा सबसे पहले खोजा था। तो काइजमा सबसे पहले किसके द्वारा खोजा गया था? तो ये जेनसेंस 1909 के द्वारा खोजा गया था, ठीक है। जेनसेंस 1909 के द्वारा काइजमा सबसे पहले खोजा गया था। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 111, 111 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। पफ पाया जाता है, तो बताना पफ पाया जाता है बी गुणसूत्र में, अधिसंख्यक गुणसूत्र में या सहायक गुणसूत्र में या उपरोक्त सभी में। तो 111 का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी के अंदर पफ जो पाया जाता है बी गुणसूत्र में, अधिका अधिसंख्यक गुणसूत्र में भी पाया जाता है और सहायक गुणसूत्र में भी देखने को मिलता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 112, साइटोप्लाज्म जीन पाए जाते हैं। तो साइटोप्लाज्म में जो जीन होते हैं ये पाए जाते हैं कहाँ पर? ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों के अंदर देखने को मिलते हैं, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, ठीक है। यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 113, 113 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है मनुष्यों में ए, बी और ओ रुधिर वर्ग का सर्वप्रथम खोजा था। तो मनुष्य में ए रुधिर, बी रुधिर और ओ रुधिर वर्ग की खोज सबसे पहले किसके द्वारा की गई थी? तो ये खोज की गई थी लैंडस्टीनर 1900 के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 114, गुणसूत्र का आकार निम्नलिखित में से किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? तो गुणसूत्र का जो आकार है किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है ये यहाँ पर पूछा है। तो ये मापा जाता है दोस्तों माइक्रोमीटर के द्वारा, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, माइक्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। याद रखेंगे काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गुणसूत्र का आकार मापने के लिए।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे 115। 115 नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्रॉसिंग ओवर प्राप्त होता है। तो क्रॉसिंग ओवर किससे प्राप्त होता है? फोर स्टैंड स्टेज से प्राप्त होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्रॉसिंग ओवर प्राप्त होता है फोर स्टैंड स्टेज से। क्वेश्चन नंबर 116 देखेंगे, स्वबहुगुणित का उदाहरण है। तो स्वबहुगुणित का उदाहरण इसमें से बताना है, टमाटर है, अंगूर है, या ए और बी दोनों सही है, या मूली है। तो 116 का जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि टमाटर और अंगूर दोनों स्वबहुगुणित का उदाहरण है, इसलिए ए और बी दोनों सही हो जाएगा। यहाँ पर C option right answer. Question number देखेंगे 117। 117 नंबर क्वेश्चन कह रहा है पर बहुगुणता का उदाहरण इसमें से बताना कौन सा है। मूली है, फूलगोभी है, ए और बी दोनों है, या इनमें से कोई नहीं। पर बहुगुणता पूछा है तो इसका उदाहरण यहाँ पर हो जाएगा मूली भी है और फूलगोभी भी है, इसलिए ए और बी दोनों हमारे राइट आंसर हो जाएंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 118 देखेंगे। 118 नंबर क्वेश्चन कह रहा है स्वबहुगुणता कहलाती है। तो स्वबहुगुणता क्या कहलाती है? संकर बहुगुणता कहलाती है, सामान्य बहुगुणता कहलाती है, या सेगमेंटल बहुगुणता कहलाती है, या सभी कहलाती है। तो 118 का जो राइट आंसर हो जाएगा सामान्य बहुगुण बहुगुणता जो होती है यह स्व बहुगुणता कहलाती है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 119। 119 नंबर क्वेश्चन कह रहा है संकर ओज की अति प्रभाविता परिकल्पना प्रतिपादित की थी। तो किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी ये आपको बताना है। तो ये प्रतिपादित की गई थी सल और ईस्ट 1908 के द्वारा। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 120 देखेंगे, प्रतिवर्ती वर्ण शब्द दिया। प्रतिवर्ती वर्ण शब्द किसके द्वारा दिया गया था? तो ये आपको बताना है। तो ये हुल के द्वारा दिया गया था, हुल 1945 के द्वारा दिया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 121। 121 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है गेहूं है एक क्या है? स्वपरागित फसल है, क्रॉस पर परागण फसल है, या एनोमोमिली है, या इनमें से कोई नहीं। तो गेहूं जो है एक प्रकार का स्वपरागित फसल है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 122 पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 122 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है बिना लैंगिक प्रक्रम के बीज का विकास को क्या कहते हैं? बिना लैंगिक प्रक्रम के विकास को क्या कहा जाता है? तो असंगजनन के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बिना लैंगिक प्रक्रम के बीज का जब विकास हो जाता है तो उसको असंगजनन के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 123 देखेंगे, फसलों में उत्परिवर्तन पैदा करने के लिए एक्स किरणों का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। तो किसके द्वारा प्रयोग किया गया था ये आपको बताना है। तो ये प्रयोग किया गया था एच जे मूलर 1927 के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे 124, 124 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा भारत में गेहूं का जीन बैंक स्थित है, लुधियाना में, कानपुर में या नई दिल्ली के अंदर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भारत में गेहूं का जीन बैंक बताना है कहां पर स्थित है, तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, क्योंकि इसका गेहूं का जो जीन बैंक है ये करनाल हरियाणा के अंदर स्थित है, तो यहाँ पर ऑप्शन में है नहीं। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 125, 125 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा धान विश्व जीन बैंक स्थित है, धान का बताना विश्व के अंदर जीन बैंक कहाँ पर स्थित है। काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इनमें से, इनमें से किसी में भी नहीं, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 126, 126 नंबर क्वेश्चन कह रहा है पहला इंटरजेनिक हाइब्रिड मूली पत्ता गोभी के बीच बनाया गया। तो यहाँ पर राइट किसने बनाया था ये आपको बताना है। पहला इंटरजेनिक हाइब्रिड मूली व पत्ता गोभी के बीच बनाया गया था, तो किसके द्वारा बनाया गया था ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्पेचको 1927 के द्वारा, ठीक है, कार्पेचको 1927 के द्वारा बनाया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 127, ह्यूगो ड्रीवीज उन्होंने जिन्होंने उत्परिवर्तन परिभाषित किया था, तो ह्यूगो ड्रीवीज जिन्होंने उत्परिवर्तन परिभाषित किया था, तो ये आपको बताना है किसके द्वारा, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डच वनस्पति शास्त्री थे, ठीक है, ये डच के वनस्पति शास्त्री थे, एक ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 128, 128 नंबर क्वेश्चन कर रहा है साइब्रिड है, तो साइब्रिड क्या है एक प्रकार का, तो ये होता है कोशा संलयन द्वारा निर्मित संकर है, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, कोशा संलयन द्वारा निर्मित एक प्रकार का संकर होता है, इसको साइब्रिड के नाम से हम जानते हैं। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पहला इंटरजेनिक क्रॉस ब्रेड वीट और राई के बीच पैदा किया गया था, तो किसके द्वारा ये किया गया था पैदा, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा रिम्पू ने पैदा किया था, ठीक है। यहाँ पर गेहूं और राई का बीच में क्रॉस करके जो कोल्चिसिन निकाला गया था, यहाँ पर रिम्पू ने निकाला था, ये याद रखेंगे रिम्पू द्वारा विकसित किया गया था। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 130, 130 नंबर क्वेश्चन करा राई और गेहूं के बीच इंटरजेनिक क्रॉस कराया गया था, कौन से सन में कराया गया था ये आपको बताना है, 1890, 1990, 1790 या 1717 में। तो 1890 में ये क्रॉस कराया गया था गेहूं और राई के बीच में। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 131, इमास्कुलेशन का अर्थ क्या होता है, तो इमास्कुलेशन का अर्थ बताना है क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है पराग कोशों को अलग करना, ठीक है, इसको कहते हैं इमास्कुलेशन, पराग कोशों को अलग करना ही इमास्कुलेशन कहलाता है, याद रखेंगे ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे 132, 132 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन कह रहा है ऊर्ध्वाधर प्रतिरोधिता कहलाती है। तो ऊर्ध्वाधर जो है वर्टिकल जो है प्रतिरोधिता क्या कहलाती है, किस नाम से जानते हैं इसको? तो यहाँ पर मुख्य जीन सामान्य प्रतिरोधता ये भी ठीक है, ओलिगोजेनिक प्रतिरोधता ये भी ठीक है, मात्रात्मक प्रतिरोधता ये भी, उपरोक्त सभी यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 133 देखेंगे, क्षैतिज प्रतिरोधिता कहलाती है। क्षैतिज प्रतिरोधिता कहलाती है, क्या कहलाती है? यहाँ पर देखेंगे माइनर जीन सामान्य प्रतिरोधता या पॉलीजेनिक प्रतिरोधिता। चलिए ऑप्शन और देख लेते हैं, यहाँ पर दोनों ऑप्शन देख लीजिए, उसके बाद दो ऑप्शन और दिखाते हैं आपको। सी ऑप्शन यहाँ पर आ गया है गुणात्मक प्रतिरोधता और उपरोक्त सभी, तो डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, सभी सभी यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर 134 देखेंगे, जब किसी किस्म को, जब किसी किस्म में प्रतिरोधकता रोग जनक की एक या केवल कुछ विशेष प्रभेदों के प्रति होती है तो क्या कहलाती है? तो वह कहलाती है इनमें से कोई नहीं, ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी सभी यहाँ ऑप्शन में गलत दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 135, 135 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। जब प्रतिरोधिता रोग जनित जाति के सभी प्रभेदों के प्रति होती है तो क्षैतिज प्रतिरोधिता, ऊर्ध्वाधर प्रतिरोधिता या सामान्य प्रतिरोधिता या ये सभी। तो 135 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा क्षैतिज प्रतिरोधिता कहलाती है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 136, क्लोन जो होता है समानता होता है, विषम युग्मजी होता है या समयुग्मजी होता है, ए बी दोनों होता है या इनमें से कोई नहीं। तो 136 का जो राइट आंसर हो जाएगा क्लोन जो होता है एक प्रकार का विषम युग्मजी होता है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 137, क्वेश्चन कह रहा है दूरस्थ प्रसंस्करण संबंधित है, तो कौन सा हो जाएगा? डिस्टेंस हाइब्रिडाइजेशन जो होता है किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर संकर आजीवन क्षमता ये ठीक है, उसके बाद संकर बंधता ये भी ठीक है, संकर हाइब्रिड बैक ब्रेकडाउन ये भी ठीक है, यहाँ पर उपरोक्त सभी हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 138, 138 नंबर क्वेश्चन कह रहा है संकरण परागण संबंधित है। संकरण जो परागण है किससे संबंधित है? डाइकोगैमी से या एलोगोगैमी से या क्लिस्टोगैमी से या असंगजनन से। तो 138 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डाइकोगैमी से, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा एक बार देख लेंगे, संकरण परागण संबंधित है ये हो जाएगा डाइकोगैमी से, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 139 देखेंगे, अलैंगिक जनन में संबंधित है।
ऑटोगेमी, एलोगेमी या एम्फीमिक्सिस या असंग जनन। तो एक सौ उनतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑटोगेमी। अलैंगिक जनन से संबंधित कौन सा है? ऑटोगेमी, याद रखेंगे, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 140, नर बंधता बढ़ती है। तो नर बंधता किससे बढ़ती है? तो ये बाह्य प्रजनन से नर बंधता बढ़ती है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 141 देखेंगे, जीव द्रव्य बंधता नियंत्रित होती है। तो जीव द्रव्य बंधता जो है किसके द्वारा नियंत्रित होती है ये आपको बताना है। तो ये होती है प्लाज्मा जीन से नियंत्रित होती है, याद रखेंगे, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। जीव द्रव्य बंधता नियंत्रित होती है किसके द्वारा? प्लाज्मा जीन के द्वारा नियंत्रित होती है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 142, 142 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है वायु परागण कहलाता है। तो वायु परागण को किस नाम से जानते हैं? तो एनोमोफिली के नाम से जानते हैं इसको। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, एनोमोफिली। ठीक है, वायु परागण क्या कहलाता है? एनोमोफिली कहलाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 143 देखेंगे, एक लिंगाश्रयी दशा है। तो एक लिंगाश्रयी जो दशा होती है वह स्वपरागण के लिए अनुकूल होती है। ठीक है, एक लिंगी, एक लिंगाश्रयी दशा जो होती है यह स्वपरागण के लिए अनुकूल दशा मानी जाती है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 144, 144 नंबर क्वेश्चन कह रहा है काजरी अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? यानी कि काजरी में अनुसंधान होता है तो, तो ये होता है एरिड पौधों और फसलों पर अनुसंधान होता है। ठीक है, काजरी में जो, काजरी कहाँ है? जोधपुर में स्थित है। तो ये, ये जो रिसर्च सेंटर है ये एरिड पौधों और फसलों पर रिसर्च करता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 145, 145 नंबर क्वेश्चन कह रहा है गेहूं में पर परागण संभव है, 15%, 75%, 65%, 25%। तो गेहूं के अंदर पर परागण जो संभव है उसका परसेंटेज बताना है, तो वो हो जाएगा 15%। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 146, सिमिट बताना है कहाँ स्थित है। ठीक है, ये रिसर्च सेंटर है सिमिट, तो ये बताना है कहाँ पर स्थित है, तो ये हो जाएगा मैक्सिको के अंदर। ठीक है, स्मिट, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आसान क्वेश्चन था, मैक्सिको में स्मिट स्थित है, याद रखेंगे। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 147 पर। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिए। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 147 पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 147 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है जौ में रोग प्रतिरोधता होती है। तो जौ के अंदर जो रोग प्रतिरोधिता होती है वो होती है गुणात्मक विशेषताएं। ठीक है, क्या होती हैं? गुणात्मक विशेषताएं होती हैं, याद रखेंगे। जौ में रोग प्रतिरोधता जो होती है वो गुणात्मक विशेषताएं होती हैं, याद रखेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, काफ़ी बार एग्जामों में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 148।
गंगा चार एक है, तो गंगा चार जो है ये मक्का की वैरायटी है, तो ये बताना है किस प्रकार की है। तो गंगा चार एक डबल क्रॉस हाइब्रिड वैरायटी है, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। गंगा चार एक डबल क्रॉस हाइब्रिड है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ उनचास, एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन करा है प्रत्यावर्ती वरण मुख्यतः प्रयोग होता है। तो प्रत्यावर्ती वरण जो होता है मुख्यतः प्रयोग कहाँ पर होता है, ये परपरागण में होता है, याद रखेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 150। क्वेश्चन कह रहा है जब एफ वन पीढ़ी का संकरण समयुग्मज अप्रभावी जनक से कराते हैं तो क्या कहलाता है? टॉप क्रॉस कहलाता है, टेस्ट क्रॉस कहलाता है, बैक क्रॉस कहलाता है या एकल क्रॉस कहलाता है। तो ये कहलाता है टेस्ट क्रॉस कहलाएगा, ठीक है। जब एफ वन पीढ़ी का संकरण समयुग्मज अप्रभावी जनक से करवाते हैं तो उसको टेस्ट क्रॉस के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ इक्यावन। एक सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है संकर है, तो संकर बताना है क्या है। तो संकर सब लोग जानते हैं, दो समान पौधों के क्रॉस से प्राप्त पीढ़ी को ही हम क्या कहते हैं, संकर के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बावन, एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में मक्का में संकर बीज उत्पादन के लिए प्रयोग करते हैं। तो भारत में मक्का में संकर बीज उत्पादन के लिए प्रयोग करते हैं, तो क्या प्रयोग किया जाता है, तो ये करते हैं डिटेल स्लग, ठीक है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन कह रहा है सर्वप्रथम ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज प्रतिरोधकता शब्द सबसे पहले प्रयोग किए गए थे। तो सर्वप्रथम ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज जो है प्रतिरोधिता शब्द सबसे पहले प्रयोग किए गए थे, किसके द्वारा प्रयोग किए गए थे ये आपको बताना है। काफी मोस्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये प्रयोग किए गए थे वांडर फ्लॉक उन्नीस सौ तिरसठ के द्वारा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ चौवन, एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है डीएनए द्विसूत्री कुंडली संरचना दी थी, तो आपको बताना डीएनए की द्विसूत्री जो है कुंडलिनी संरचना किसके द्वारा दी गई थी। काफी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वाटसन और क्रिक के द्वारा दी गई थी, ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। डीएनए द्विसूत्री कुंडलाकार या कुंडलिनी संरचना जो है ये किसके द्वारा दी गई थी, वाटसन और क्रिक के द्वारा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ पचपन, एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। क्वेश्चन कह रहा है संलयन तथा त्रिक संलयन के संयोग रूप से कहते हैं। संलयन तथा त्रिक त्रिक संलयन को संयोजित रूप को किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है, तो इसको द्विनिषेचन के नाम से जानते हैं। ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन देखेंगे, भ्रूण पोष में गुणसूत्र संख्या होती है। तो भ्रूण पोष में जो गुणसूत्र संख्या होती है वो तीन एन होती है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन देखेंगे। क्वेश्चन करा के एम एल चौहत्तर जीरो चार, के एम के एल के एस ग्यारह गेहूं की किस्में हैं। ठीक है, ये दोनों क्या है, गेहूं की किस्में हैं। तो बताना है शुद्ध वंशानुक्रम किस्में हैं या समूह चयनित किस्में हैं या मल्टी लाइन किस्में हैं या प्रत्यावर्ती किस्में हैं। तो एक सौ सत्तावन का जो राइट आंसर हो जाएगा मल्टी लाइन किस्में हैं, ये याद रखेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। के एम एल चौहत्तर जीरो चार, एम एल के एस ग्यारह, ये दोनों मल्टी लाइन किस्में हैं, याद रखेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन देखेंगे, C C T C R I स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। तो ये स्थित है त्रिवेंद्रम में। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। C T C R I कहाँ स्थित है, त्रिवेंद्रम में स्थित है, याद रखेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ पर। दोस्तों क्वेश्चनों की संख्या अधिक है, इसके नाते थोड़ा जल्दी जल्दी करवाने का प्रयास कर रहे हैं कि कम समय में हम लोग अधिक से अधिक प्रश्नों को सॉल्व कर सकें। तो हम सोच रहे हैं कि एक ही वीडियो में Genetics के अधिक से अधिक प्रश्नों को आप लोगों को करा दें। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ देखेंगे, N B P G R नई दिल्ली में स्थित है, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ छिहत्तर। तो राइट आंसर हो जाएगा इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ साठ देखेंगे, एटीपी संश्लेषित प्राप्त होता है, तो एटीपी जो है संश्लेषण प्राप्त होता है किसमें? क्लोरोप्लास्ट में, माइटोकॉन्ड्रिया में, न्यूक्लियस में, या ए और बी दोनों सही है। तो राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सही है, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट दोनों से प्राप्त होता है। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ इकसठ। एक सौ इकसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि प्लाज्मा झिल्ली है, तो प्लाज्मा झिल्ली जो है आर्द्र परागमय झिल्ली होती है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ देखेंगे, ब्रेड वीट है, तो ब्रेड वीट जो है ये ऑटो एलो एलोपॉलीप्लॉइडी है। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ऑटो एलोपॉलीप्लॉइडी होता है ब्रेड वीट, याद रखेंगे। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ तिरसठ। एक सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कोशिका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो कोशिका सिद्धांत जो प्रतिपादित किया था ये किया गया था स्वान और स्लेडन के द्वारा, याद रखेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ देखेंगे, न्यूक्लियस बीज है, तो न्यूक्लियस जो बीज हैं वो कितने प्रतिशत शुद्ध होते हैं ये आपको बताना है। तो ये सौ प्रतिशत शुद्ध होते हैं, न्यूक्लियस बीज जो होते हैं सौ प्रतिशत शुद्ध होते हैं, याद रखेंगे। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ पैंसठ, गंगा सफेद एक संकर है, मक्का का, ज्वार का, कपास का या मिलेट का? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मक्का का एक संकर है, गंगा सफेद जो है मक्का का संकर है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासठ देखेंगे, तमाकू, कुसुम, ज्वार, जूट स्वपरागित फसल है, परपरागित फसल है, बहु बहुधा परपरागित फसल है या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा बहुधा परपरागित फसल होती है तमाकू, कुसुम, ज्वार, जूट। याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ सड़सठ। क्वेश्चन कह रहा है वाइट ग्रास कहलाता है, तो वाइट ग्रास को किस नाम से हम जानते हैं, क्या कहलाता है? तो दूरस्थ प्रसंस्करण कहलाता है। ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, दूरस्थ प्रसंकरण कहलाता है, याद रखेंगे ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ देखेंगे, त्वचा का रंग किस वर्णक के द्वारा होता है? ग्लूटीन, मेलेनिन या एमिनो अम्ल या एंथोसाइनिन। तो त्वचा का रंग जो होता है किस वर्णक के द्वारा होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मेलेनिन के कारण, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर देखेंगे, लघु बीजाणु जनन निम्न में से किसमें होता है? जड़ों में, पत्तियों में, तना में या पराग कोश में? तो राइट आंसर हो जाएगा पराग कोश के अंदर होता है, याद रखेंगे लघु बीजाणु जनन। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 170 देखेंगे, निम्नलिखित में से कोशिका के किस भाग में प्रोटीन संश्लेषण होता है? तो कोशिका के किस भाग में प्रोटीन संश्लेषण होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा राइबोसोम में। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं एक सौ इकहत्तर। एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व रंध्रों के खुलने बंद होने की प्रक्रिया में सम्मिलित होता है? तो कौन सा तत्व है वो? पोटेशियम हो जाएगा। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ बहत्तर, बिंदु स्राव की प्रक्रिया का कारण क्या है? जड़ दबाव, भीति दाब, वाष्पोत्सर्जन का बढ़ना या उपरोक्त सभी। तो एक सौ बहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जड़ दबाव, रूट प्रेशर के कारण ही बिंदु स्राव की प्रक्रिया कारण बनता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों एक सौ तिहत्तर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा जीव द्रव्य है, आपको बताना जीव द्रव्य क्या है। एक सत्य विलयन है, एक असंतृप्त विलयन है, या निलंबन है, या बहुप्रवादी कोलाइड तंत्र है। तो एक सौ तिहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बहुप्रवास्थी कोलाइड तंत्र है। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। जीव द्रव्य क्या है? बहुप्रवास्थी कोलाइड तंत्र है, याद रखेंगे डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर देखेंगे, आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। काफी अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन है। मक्का का वनस्पतिक नाम क्या है? सब लोग जानते हैं, जिया मेज जो होता है ये इसका सही आंसर हो जाएगा, मक्के का बॉटनिकल नेम। क्वेश्चन नंबर 175 देखेंगे, स्क्रीन पर आ चुका है। समूह वरण में पौधों का चयन किस आधार पर किया जाता है?
तो बताना है किस आधार पर किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फेनोटाइप पर किया जाता है, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। समूह वर्ण में पौधों का चयन जो है किस आधार पर किया जाता है, फेनोटाइप देखकर ही किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 176 देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है मेंडल का जन्म हुआ था, तो मेंडल का जन्म कब हुआ था? 1820, 1821, 1822, 1828। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, 1822 में मेंडल का जन्म हुआ था, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 177। 177 नंबर क्वेश्चन कराएं, प्रकाश की ओर पौधे के झुकाव को कहते हैं। तो प्रकाश की ओर पौधे का झुकाव को किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है? तो उसको कहते हैं फोटोट्रोपिज्म, ठीक है, फोटोट्रोपिज्म के नाम से जानते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 178 देखेंगे, काफ़ी अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों। पानी का स्थानांतरण निम्नलिखित में से किस ऊतक तंत्र के माध्यम से होता है? तो यहाँ पर जाइलम के द्वारा होता है, ठीक है, जल से जाइलम, जल से पानी, ठीक है, तो याद रखेंगे ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 179, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा प्राकृतिक वर्ण द्वारा पादप विकास पादप समुदाय में होता है, प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत प्रतिपादित किया, तो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था ये आपको बताना है। तो ये प्रतिपादित किया गया था दोस्तों डार्विन के द्वारा, याद रखें काफ़ी फेमस क्वेश्चन है। प्राकृतिक वर्ण द्वारा पादप विकास पादप समुदाय में होता है, प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत प्रतिपादित किसके द्वारा किया गया था? डार्विन के द्वारा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 180 आपकी स्क्रीन पर है। गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है, तो किसमें आधी रह जाती है? पीछे क्वेश्चन आ चुका है, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट में गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 190, 190 नंबर क्वेश्चन करा है, दूर संकरों का बांझपन या असंगति के समाप्त कर संकर उत्पन्न किया जाता है। एक बार दोबारा क्वेश्चन देखेंगे, दूर संकरों का बांझपन या असंगति को समाप्त कर संकर उत्पन्न किया जाता है, उसको किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि कार्तोकी संवर्धन द्वारा ये संभव है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, कार्तोकी संवर्धन द्वारा ही किया जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 191 देखेंगे, एक मिनट दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 190 था, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 190 जो था इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, भ्रूण संवर्धन कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। दूर संकरों तथा बांझपन या आस-, असंगति को समाप्त कर संकर उत्पन्न किया जाता है, वो भ्रूण संवर्धन के द्वारा किया जाता है। 190 का बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 191 जो है, यहाँ पर गेहूं की सोनालिका जो किस्म में वामनता, जिसको ड्वार्फिंग कहते हैं, जीन का स्रोत क्या है? तो इसका जीन का स्रोत नोरिन 10 हो जाएगा दोस्तों। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, नोरिन 10। क्वेश्चन नंबर चलते हैं एक सौ बानवे।
एक सौ बानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है भारत में विकसित सूर्यमुखी, जिसको सूरजमुखी कहा जाता है, सनफ्लावर कहा जाता है, कि प्रथम संकर किस्म बताना है। सूरजमुखी की प्रथम संकर किस्म बताना है कौन सी हो जाएगी। तो इसकी संकर किस्म पहली जो है बी एस एच वन है, ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरानवे देखेंगे। एक सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है गन्ने की किस्में, ठीक है, कोशिकाओं की बनावट के हिसाब से स्वबहुगुणित है या अष्टगुणित है या खंडीय बहुगुणित है या जटिल बहुगुणित है। तो आपको बताना है सेकेरम ऑप्सिनेरम, जिसका क्रोमोसोम संख्या टू एन बराबर अस्सी होता है, ये जो किस्में हैं कोशिकाओं की बनावट बताना है किस हिसाब से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वबहुगुणता के आधार पर है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरानवे पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों एक सौ चौरानवे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा मक्के में त्रिमार्ग संकरण का तात्पर्य है एक संकर किस्म जो एकल संकरण और निम्नलिखित में से किसी एक के बीच हो तो उसको क्या कहा जाता है, किस नाम से जानते हैं? तो उसको दोस्तों एक अंतःप्रजात वंशानुक्रम कहते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंचानवे देखेंगे। क्वेश्चन करा लाल व नीली हरी शैवाल में प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाला रंजक कौन सा है? लाल और नीली हरी शैवाल में प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाला रंजक पूछ रहा है कौन सा है? तो यहाँ पर जो रंजक हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, वो फाइकोबिलिन हो जाएगा, ठीक है, फाइकोबिलिन याद रखेंगे, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा प्रकाश संश्लेषण करने वाले ऊतक द्वारा प्रकाश में ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पाद क्या कहलाता है? काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रकाश संश्लेषण करने वाले ऊतक द्वारा प्रकाश में ऑक्सीजन का कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पाद उत्पादन क्या कहलाता है? श्वसन कहलाता है, प्रकाश शोषण कहलाता है, भू शोषण कहलाता है या लवण शोषण कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश शोषण कहलाता है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं एक सौ सत्तानवे, एक सौ सत्तानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा है प्रबलता को प्रभावित से, प्रबलता को प्रभाविता से सावधानी पूर्वक विभेदित करना चाहिए, जो कि एलीलों की निम्नलिखित में से किसी एक पर आयोग्यशीलता से संबंधित है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा समजात गुणसूत्रों की भिन्न संततियों पर, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ इक्यासी, एक सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन करा है आधारीय बीज पैदा किया जाता है। तो फाउंडेशन सीड जो है पैदा किया जाता है मूलधार बीज से, जनक जनक ओज से या गुणात्मक बीज से या प्रमाणित बीज से।
तो राइट आंसर हो जाएगा एक सौ इक्यासी का, वो हो जाएगा दोस्तों बी ऑप्शन। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्रजनक ओज से, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ बयासी, एक सौ बयासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन कह रहा है स्वनिश्चयता सहायक होती है, तो स्वनिश्चयता जो सहायक होती है वो होती है संकर प्रजाति विकास में, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं एक सौ तिरासी, एक सौ तिरासी नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है पादप प्रजनन की सभी अभिक्रियाओं का आरंभिक बिंदु है, तो आरंभिक बिंदु कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो आरंभिक बिंदु हो जाएगा प्रवेशन, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ चौरासी, जनकों के विशिष्ट समायोजन क्षमता होनी चाहिए, तो संकर प्रजाति के विकास में, बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। जनकों के विशिष्ट समायोजन क्षमता होनी चाहिए संकर प्रजाति के विकास में, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ पचासी, क्वेश्चन कह रहा है पोटोमीटर का प्रयोग होता है, तो पोटोमीटर का प्रयोग कहाँ पर होता है? तो पोटोमीटर का प्रयोग हम करते हैं वाष्पोत्सर्जन दर मापने में, याद रखेंगे पोटोमीटर का प्रयोग करते हैं वाष्पोत्सर्जन दर मापने में, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ छियासी, एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है किस प्रकार के बीज को हर वर्ष खरीदना पड़ता है? तो सब लोग जानते हैं संकर, संकर जो बीज होते हैं, हाइब्रिड बीज जो होते हैं, इसको हर वर्ष खरीदना चाहिए, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ सत्तासी, एक सौ सत्तासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है अच्छे पितृ, जिसको बेटर पेरेंट कहा जाता है, से प्राप्त संकर ओज को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। तो इसको कहते हैं डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, हेट्रोबेलिटोसिस, ठीक है, हेट्रोबेलिटोसिस कहा जाता है, याद रखेंगे। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हेट्रोबेलिटोसिस। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठासी पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों एक सौ अट्ठानवे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा है जीनोटाइप क्रॉस पर्यावरण अंतःक्रिया सभी संपन्न होता है जब, जब दो या दो से अधिक जीनोटाइप हो या दो से अधिक पर्यावरण हो, ठीक है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन पूछ रहा है जीनोटाइप क्रॉस पर्यावरण अंतःक्रिया सभी संपन्न होता है जब दो या दो से अधिक जीनोटाइप हो या दो या दो से अधिक पर्यावरण हो, तो डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन करा मक्का की महत्वपूर्ण किस्में जवाहर विक्रम किसान, ठीक है, ये बताना है किस प्रकार की है, द्विसंकरण हाइब्रिड है, संश्लेषित किस्में हैं या मिश्रित खेती है, मिश्रित किस्में या एकल संकर हाइब्रिड है। तो एक सौ निन्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा मिश्रित किस्में हैं, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो सौ, दो सौ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा है विषम युग्मजी की श्रेष्ठता के फलस्वरूप होता है, तो इसके श्रेष्ठता के फलस्वरूप क्या होता है, दोनों एलीलों का संकरण होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 201, 201 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कर रहा है निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय फसल सुधार संस्थानों पर विचार करना है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय फसल सुधार संस्थानों पर विचार करना है। तो यहाँ देखेंगे फर्स्ट ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। यहाँ पर पहले हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय धान अनुसंधान संस्थान फिलीपींस, ठीक है, 4 नंबर पहले पे आ जाएगा। उसके बाद देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं सुधार मैक्सिको, ये भी 2 नंबर आ जाएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र पेरू, ये भी, उसके बाद क्या नाम है, 2 नंबर लास्ट में आ जाएगा ये अंतर्राष्ट्रीय आर्द्र शुष्क और उष्णकटिबंधीय अनुसंधान संस्थान। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, पहले नंबर पहले इसकी फिलीपींस में, उसके बाद क्या नाम है अंतर्राष्ट्रीय मैक्सिको, तो इस हिसाब से बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसको क्रम में लगाना था, ठीक है, सबसे पहले कौन किसकी स्थापना हुई थी, इस क्रम में इसको जोड़ना था। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 202 पर। 202 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है किसी मिश्रित संश्लिष्ट में प्रारंभिक जीन पूल बनता है, तो प्रारंभिक जो जीन पूल बनता है वो बनता है संकर, संकरणों और जनित द्रव्य वंशानुक्रम के समजात एकल पौधों से। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 203, 203 नंबर क्वेश्चन करा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ठीक है, संकर किस्मों की तुलना में मिश्रित किस्में अधिक लोकप्रिय है क्योंकि मिश्रित किस्मों से उत्पन्न बीज, उसके बाद यहाँ कथन है, कथन को आपको पढ़ना है, 3 से 4 वर्ष तक पुनः बीजों के रूप में उपयोग किए जा सकते हैं। इनका अंतः प्रजनकी प्रभाव नगण्य होता है, किस्मों के अनुरक्षण को सरल बनाता है। तो इसमें से बताना है कौन सा कथन सही हो जाएगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा 203 का वो हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है, यानी 1 2 3 सही है। ठीक है, 1 2 और 3 ये तीनों तीनों कथन सही है यहाँ पर, तो ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 204 पर। क्वेश्चन नंबर 204 आपकी स्क्रीन पर आ चुका दोस्तों। क्वेश्चन करा है मिश्रित किस्मों का विकास करने के लिए उपयोगी होता है, तो इसके लिए उपयोगी होता है अधिक उपजशील अंतःकिस्मीय तथा अंतर प्रजातीय संकरणों से प्राप्त प्रगति पीढ़ी के बीच मिश्रण। ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 205, 205 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा है कोई एंडिकोडोन 3 नाइट्रोजनी बेसों का क्रम होता है जो कि पाया जाता है, तो किसमें पाया जाता है ये आपको बताना है, स्थानांतरण आरएनए में पाया जाता है। ए डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 206, 206 नंबर क्वेश्चन कराएं निम्नलिखित कथन पर विचार करना है। ठीक है, पैकीटीन अवस्था में लूप बनता बनना संकेत है, पैकीटीन अवस्था में लूप बनना संकेत है, किसका संकेत है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर स्थानांतरण और प्रतिलोमन का, ठीक है, ये दोनों हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक और तीन सही है, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। पैकीटीन अवस्था में लूप बनना संकेत करता है स्थानांतरण का और प्रतिलोमन का, ठीक है, तो इसलिए ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 207। 207 नंबर क्वेश्चन कह रहा है समसूत्रण के दौरान निम्नलिखित में से सही क्रम क्या है। तो सही क्रम बताना है, इसका क्या हो जाएगा। ऑप्शन देखेंगे, इसमें जो सही हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पहले तीन आएगा, ठीक है, यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, पहले तीन, उसके बाद छः नंबर, उसके बाद एक नंबर, ठीक है, एक दो, इसके बाद एक दो आ जाएंगे। यहाँ पर देखेंगे एक आ जाएगा, इसके बाद दो आ जाएगा। इसको आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा, स्क्रीन बड़ी है इसलिए। उसके बाद पाँच नंबर, उसके बाद छः नंबर, ठीक है, इस प्रकार से हम लोग मिलान कर लेंगे। पहले क्या आ जाएगा तीन, उसके बाद छः, फिर एक, फिर दो, फिर पाँच, फिर चार, ठीक है, तो इस प्रकार से हम मिलान कर लेंगे। यहाँ एक बार हम स्क्रीन कर दे रहे हैं, देख लीजिएगा, दो तीन बार पढ़ेंगे आप लोगों को अच्छे से याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो सौ आठ, दो सौ आठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। किसी संश्लिष्ट या समविष्ट में प्रारंभिक जीन पूल बना होता है। किसी संश्लिष्ट समिष्ट में प्रारंभिक जीन पूल बना होता है, किसका बना होता है ये आपको बताना है। तो ये बना होता है अंतर्प्रजात वंशक्रमों का। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो सौ नौ, दो सौ नौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है गेहूं में आइसोलेशन दूरी कितनी रखते हैं। तो यहाँ पर बताना है आइसोलेशन दूरी गेहूं के अंदर कितनी रखते हैं। तो गेहूं के अंदर आइसोलेशन डिस्टेंस रखी जाती है तीन मीटर की, याद रखेंगे, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर दो सौ दस देखेंगे, प्रजनक की वंशावली विधि में एकल पौधों का निम्नलिखित पीढ़ियों में से किस एक में वर्ण पाया जाता है। तो प्रजनक की वंशावली विधि में एकल पौधों की निम्नलिखित पीढ़ियों में से किस एक की वर्ण पाया जाता है ये आपको बताना है। एफ पाँच की, एफ तीन की, एफ दो की, एफ चार की। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा एफ दो की। यहाँ पर बी ऑप्शन, सी ऑप्शन हमारा, एक मिनट दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा एफ दो की, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों दो सौ ग्यारह आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। गेहूं स्वपरागित होते हैं, ये एकदम ठीक है। सरसों की अपेक्षा तोरिया में अंतःप्रजात अवनमन के अधिक स्पष्ट होने की दशा होती है, ये भी ठीक है। संकर तथा मिश्रित दोनों की किस्मों के केवल एफ वन बीज कृषि के लिए उपयोगी होते हैं, ये एकदम गलत है। बंगाल चने की अपेक्षा बाजरे की संकर ओज की अधिक स्पष्टीकरण होता है, ये भी गलत है। तो यहाँ पर एक और दो सही है। तो ऑप्शन देखते हैं एक और दो कहाँ पर है। यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो सही है, बाकी सब गलत है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ बारह। दो सौ बारह नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है टिट्रीकेल, ठीक है, टिट्रीकेल के बारे में यहाँ पर विचार करना है। तो यहाँ पर देखेंगे दो भिन्न वंशों तथा सिकेल सीरियल टू एन बराबर चौदह तथा ट्रिटिकम वालगेर टू एन बराबर बयालीस प्रजातियों के बीच में संकरण है। तो ये एकदम सही है, यानी कि टू एन बराबर चौदह और टू एन बराबर बयालीस दोनों के बीच में संकरण कराया गया था। तो यहाँ देखेंगे छप्पन गुणसूत्रों वाला उभय गुणता है, ठीक है, तो यहाँ पर ये भी ठीक है। तो यहाँ पर ए और दो दोनों सही है, बाकी कथन गलत है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ तेरह। दो सौ तेरह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ठीक है, ये भी कथन वाला स्टेटमेंट है, तो इसको भी ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और आंसर देंगे। तो यहाँ पर जितने स्टेटमेंट हैं सबके सब सही होंगे, तो याद रखेंगे। तो यहाँ देखेंगे क्वेश्चन कह रहा है मैक्सिकन गेहूँ प्रजनन कार्यक्रम में अधिकांतिक अधिका अधिकाधिक अनुवांशिकीय विविधता के लिए बहुवंशक्रम किस्में विकसित करने के प्रयास किया जा रहा है ताकि किटसन कम किया जा सके, ठीक है, किटसन कम किया जा सके और बहुवंशक्रम किस्म विकसित करने के लिए अपनाई गई प्रक्रिया में निम्नलिखित चरणों का सही अनुक्रम बताना है। तो सही अनुक्रम कौन सा इसमें से होगा? तो सभी का सभी क्रम जो है एकदम सही है, ठीक है, ये फर्स्ट पे आएगा, सेकंड पे, थर्ड पे, एक एक बार इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ये चार नंबर पे आ जाएगा। तो ये सभी के सभी क्रम सही लगे हुए हैं, तो एक बार इसको देख लीजिएगा आप लोग बढ़िया से। इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो सौ चौदह। दो सौ चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा स्वीट पी मीठी मटर, जिसको हम लेथाइरस ओडोरेटस कहा जाता है, में सी या पी जीन ही सफ़ेद फूल पैदा करते हैं, जबकि नील यानी कि बैंगनी रंग के फूल उत्पन्न करने के लिए पी और सी दोनों आवश्यक हैं। दो श्वेत पुष्प वाले पौधों के बीच विशेष संकरण में आधी संततियां बैंगनी और आधी सफ़ेद थी। जनकों के संभावित लक्षण प्रारूप आपको निकालना है, क्या निकलेगा इसमें से। तो यहाँ पर जो लक्षण प्रारूप होगा डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, capital C small C capital P small P cross small C small C capital P small P. तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ पंद्रह पर। क्वेश्चन नंबर दो सौ पंद्रह आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ड्रोसोफिला में आंख का प्रसामान्य रंग लाल होता है, ठीक है, प्रासामान्य रंग जो होता है कैसा होता है, लाल होता है, लेकिन ऐसा उत्परिवर्तित पाए जाते हैं जिनकी आंख सफ़ेद होती है, और ऐसे भी पाए जाते हैं जिनकी आंखों की आधा सफ़ेद लाल रंग के बीच भिन्न भिन्न परास वाली होती है, जो सभी लाल रंग के प्रति अप्रभावी होते हैं, जबकि सफ़ेद रंग का अन्य सभी के प्रभावी होता है। इस परिघटना का कारण क्या है? तो इस परि घटना का कारण बताना है, क्या हो जाएगा? तो सह प्रभाविता हो जाएगा इसमें। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 216, 216 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। 216 नंबर क्वेश्चन करा सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, ठीक है। एक तरफ सूची वन का नाम दिया है, दूसरी तरफ सूची दो है, इसको आपस में मिलान करना है, ठीक है, मिलान करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है किस प्रकार से मिलान करेंगे। तो यहाँ देखेंगे सूची वन को मिलान करेंगे, प्राथमिक भित्ति कौन सा है, तो प्राथमिक भित्ति हो जाएगा हेमी सेलुलोज, ठीक है। उसके बाद द्वितीयक भित्ति कौन सा हो जाएगा, लिग्निन हो जाएगा। उसके बाद मध्य पटलिका हो जाएगा, पैक्टिन हो जाएगा, और प्लाज्मा झिल्ली हो जाएगा, इसमें लिपिड और प्रोटीन हो जाएगा। इस प्रकार से हम मिलान करेंगे। तो यहाँ पर देख लेते हैं इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर डी ऑप्शन, यानी कि एक का एक के साथ दूसरे, फिर चौथा, फिर तीन, ठीक है। इस प्रकार से हम मिलान कर देंगे। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इस प्रकार आप लोग एक दो बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। क्वेश्चन देखेंगे 217, 217 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है द्विनिषेचन की प्रक्रिया की खोज की थी। द्विनिषेचन की प्रक्रिया की खोज किसने की थी? तो ये की थी नवाशिन के द्वारा, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, नवाशिन के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 218 देखेंगे, अनिषेक फलन से बनता है। तो अनिषेक फलन से क्या बनता है ये आपको बताना है। तो अनिषेक फलन से बनता है दोस्तों बीज रहित फल, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 219, 219 नंबर क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से कौन सी दशाएं प्राकृतिक परागण का अनुमोदन करती हैं? तो प्राकृतिक परागण का अनुमोदन कौन सी दशाएं करती हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा अनु अनुमिलीय परागण, एक तो ये हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा स्त्री पूर्णता, दूसरा ये हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा प्रोटो एंट्री, ठीक है। तो यहाँ पर दो तीन चार बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 220, 220 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है एक अध्यानरत लक्षण चार युग्मक विकल्पी युग्मकों में नियंत्रित होता है, ऐसी दशा में एफ टू पीढ़ी से संभावित जीन प्रारूपों की संख्या होगी, तो कितनी संख्या होगी? इक्यासी हो जाएगी। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 221, 221 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है वे जीन जो अन्य जीनों की अभिव्यक्ति का दमन करते हैं अथवा उसे बढ़ाते हैं क्या कहलाते हैं? वे जीन जो अन्य जीनों की अभिव्यक्ति का दमन करते हैं अथवा उसे बढ़ाते हैं तो क्या कहते हैं उसको? प्रभावी जीन कहा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 222 पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 222 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन कह रहा है आग, अग्रांकित ब्रासिका त्रिकोण के आधार पर ब्रेसिका कैरिनेटा की गुणसूत्र संख्या बताना है। ब्रेसिका कैरिनेटा की गुणसूत्र संख्या बताना है। फोर एन बराबर बत्तीस, फोर एन बराबर चौंतीस, फोर एन बराबर छत्तीस, फोर एन बराबर अड़तीस। तो राइट आंसर हो जाएगा फोर एन बराबर छत्तीस होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 223। 223 नंबर क्वेश्चन कराएं, निम्नलिखित चरणों पर विचार कीजिए। जनकों का मूल्यांकन, बीपुंसन, परागण या थैली चढ़ाने और टैग लगाना। तो 223 का जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी पुंसन हो जाएगा, सेकंड वाला, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पर चलिए देख लेते हैं। इस चारों ऑप्शनों को एक बार देख लेंगे। तो चारों ऑप्शन में पहले तो आ जाएगा जनकों का मूल्यांकन, एक नंबर इसको हम देंगे। उसके बाद दो नंबर विपुंसन आ जाएगा, तीन नंबर आपका परागण आ जाएगा, चार नंबर आ जाएगा थैली थैली चढ़ाना और टैग लगाना, ठीक है। सबसे पहले हम जनकों का मूल्यांकन करेंगे, उसके बाद विपुंसन करेंगे, उसके बाद परागण करेंगे, उसके बाद थैली चढ़ाना, फिर बाद में टैग लगाना। तो ये जो प्रजनक कार्यक्रम में इन चरणों का सही क्रम लगाना था, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एक दो तीन चार, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 224 पर, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर एक मिनट ध्यान देंगे, एक पहले फर्स्ट आएगा, उसके बाद दो आएगा, उसके बाद चार आएगा, उसके बाद तीन आएगा, ठीक है। यानी कि परागण जो होता है ये लास्ट में आएगा, ठीक है, चौथे नंबर पे आएगा। यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हमारा बी ऑप्शन था, पहले फर्स्ट, फिर दो, फिर चार, फिर तीन, ठीक है। इस प्रकार से हम मिलान कर लेंगे। एक बार इसको बढ़िया से आप लोग पढ़ लीजिएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 224, यदि दो वेष्टियों यानी मादा एस वन एस टू को ऐसे नट या, यानी कि एस थ्री एस फोर से जो कि पांच युग्मक विकल्पी स्व अनिश्चयक जीन हों संकरित किया जाता है तो क्या परिणाम होता है? तो इसका परिणाम बताना है, क्या परिणाम हो जाएगा। तो 100% स्व निश्चय हो जाता है, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, 100% स्व अनिश्चित हो जाएगा, निश्चय हो जाएगा। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 225, 225 नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक जीन मक्के में उच्च प्रोटीन मिश्रण के उत्पादों में प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ओपेक टू, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 226, निम्नलिखित में से कौन सा एक फसल विशेष में उच्चतम उपज देगा? तो उच्चतम उपज जो देगा वह द्विसंकरण संकर देगा, द्विसंकरण संकर देगा। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आज की हमारी ये क्लास समाप्त हुई दोस्तों। 226 क्वेश्चनों को आप लोग ध्यान से पढ़कर जाइए, आपके बी ए ओ के एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। तो इसको एक या दो या तीन चार बार जितनी हो सके उतनी बार क्लास देखिए, आप लोगों को सभी सभी क्वेश्चन आपको आसानी से याद हो जाएंगे। कल फिर एक नए वीडियो के साथ मुलाकात करते हैं, तब तक सभी लोगों को धन्यवाद।